नमस्कार आपी लाइव तो स्विरे वाइरल अर्यान चनल के मादम से देख रहे हैं करनाल नैसनल हाईवे पर एक सियाज गाड़ी पल्ट जाती है देख सकते हैं बुरी तरह से पल्टी हुई है और बलैनो गाड़ी यही पर खड़ी हुई थी कुछ नैसनल हाईवे पर दीब नुकसान हुआ है और बलैनो गाड़ी पीछे से ठोक दी जाती है सियाज गाड़ी के दुवारा बताया जा रहा है कि मकैनिक इस गाड़ी में बैठे हुए थे और शायद सर्विस के बाद इसकी राइड कर रहे हो इसका चक्कर ले रहे हो देख सकते हैं सियाज गाड की चोटे बताय जारी है साथ से में कुछ लोगों को हलकी फुल की चोटे जुरूर आई है डायलेक सो बारा की टीम मोके पर पहुँच चुकी है जो बाइक सवार था हालकि उनसे बाचीत करने की कोशिस करेंगे वो स्रक्सित है यह नहीं है बलैनो गाड़ी चालक यहां पर कुछ लोग है यहां पर शायद चस्मदीद हो उनसे बार बाचीत करने की कोशिस करेंगे आला कि जो सियाज गाड़ी चालक थे उनको होस्पिटल पहुचा दिया गया है अलकि फुल की चोटे जुरूर आई है अपील रहेगी सब वेडियो को आप शेयर अवश्य करें कर मारती है जिसके बाद गाड़ी पल्ट जाती है और जो इस गाड़ी में सवार थे हाला कि उनको बताय जा रहे है कि उच चोटे आई है उनको होस्पिटल जुरूर पहुचा दिया गया हमारी अप सभी से अपील रहेगी कि वीडियो को शेयर साथ के साथ जुरूर करें औ इस हादसे में तीन वहानों का नुकसान जुरूर हुआ है आगे आप देख सकते हैं ये बाइक जो कि इस हादसे में नुकसान हुआ है इस हादसे में इस हादसे का सिकार हुई है बलैनो गाड़ी है जो कि यहाँ पर खड़ी हुई थी और सियाज गाड़ी थी जो कि पीचे से आकर टक्र मारती है इन तीनों वहानों का एक भारी नुकसान यहां पर देखने को जरूर मिल रहा है और चस्मदीद है उनसे एक बार बातचीत करेंगे मोके पर पुलिस पहुंची है डायलेक सुबारा की टीम मोके पर पहुंची थी और लाइव तस्विरे बड़ी खबर बड़ी अपडेट आप परल हरियान चैनल के मादम से देख रहे हैं फिलाल मोके पर पुलिस पहुंच चुकी है और जिनकी गाडियां है उनसे भी एक बातचीत करने की कोशिश करेंगे बलैनों गाडी का बेदी नुकसान जरूर हुआ है क्योंकि साइड में यहां पर खड में खड़ी हुई थी तबी सियास गाड़ी आती है और पीछे से हिट करते है उसके बाद यह गाड़ी पल्टे जाती है अपील रहेगे सब वीडियो को आप शेयर अवश्य करें लाइव तश्विरे आप वारल हरियान चैनल के मादम से देख रहे हैं देख सकते हैं कि बड अदम से दूनों गाड़ीों को ठाने में लेकर जाए जाएगा यह बड़ा हादसा हुआ है देख सकते हैं किस तरह से गाड़ी आज तीन वहनों का नुकसान हुआ है तीन वहन इस हादसे का सिकार हुए हैं और देख सकते हैं पुलिस की टीम मोखे पर पहुँची थी और अब इन गाड़ीों को ठाने में लेकर जाए जाएगा फिलाल देख सकते हैं कि बैद ही जोरदा टकर हुई है किस तरह से गाड़ी पल्टी जाती है और पीछे से गाड़ी पूरी तरह से तूट चुकी है मुसकर अंदर की तरफ देख चुकी है पीछे से गाड़ी देख सकते हैं जोरदा टकर जुरूर रही होगी कि किस तरह से भैद ही जोरदा टकर थी ये नुकसान आप अंदाजा लगा सकते हैं से नुकसान को देख कर कि किस तरह से जोरदा टकर रही होगी और ये बाइक भी इस हादसे में सिकार हुई है तीन मानों की इस हादसे में नुक्सान हुआ है फिलाल पुलिस की टीमे मोके पर पहुंच चुकी है और आगे की जाँच करते हुए नजर आ रही है और दो गाडिया जो है बिल्कुल शतिगरस्त हो चुकी है बाइक का भी बेहद नुक्षान हुआ है और जो गाड़ी चालक थे बताया जारत दोनों को ही यहां से लेकर जाए जा चुका है और मोखे पर पुलिस पहुंची है डायलेक पहुंची थी उसके बाद इस्तानिया पुलिस को सूचना दे गई जो कि मोखे पर पहुंच चुकी है बागी की कारवाई की जाएगी दोनों गाड़ीयों को थाने में लेकर जाए जाएगा अपील रहेगी से वीडियों को आप शेयर अवश्चा करें और सडक नियूमों का अब करना चाहिए आपकी गाड़ी को आप साथ बाइक आपकी हैै कैसे हुआ था आप साथ यह बाइक साथ में गड़ी जोड़ा थे गाड़ी थी फूड़ा चाहिए पर तो नेंदारी दूसको क्या हुआ था सिटिट ड्राइक इसमें लगी आगए शना खार था खेए वह पुर्दा टक्र लगी तो जा गड़ा था तब जाके अच्ट वह में बचे गया पिछे था यह खाना खारे थे बलाणा वाला हाना वे बलाना खाला हम के बाद के बाद ये पलट गी और ये गाड़ी भी इस तरवी देख इसे मलें ब्हुत जोर तटक्र थी याभी एक है रहा तो बिल्कुल इनकी बाइक थी और बाइक यहां पर खड़ी कर ये वो शुम कर रहे थे और गनीमत यह रही कि यह बच गए गाड़ी और इस बाइक में डिस्टेंस बहुत था और हिट करने के बाद गाड़ी देख सकते हैं पास में आ जाती है और घूम जाती है इसका मुँ इस तरफ था नैसनल हाईवे पर और गाड़ी हिट करने के बाद घूम जाती है सियाज गाड़ी बहुत ही जोरदार हिट करती है जोरदार टकर होती है जिसके बाद गाड़ी तक थे उनको यहां से लेकर जाजा चुका है होस्पिटल साथ लेकर गए हैं अब सभी से अपील इस वीडियो को आप शेयर अवस्य करें दिली नंबर गाड़ी है और सियाज गाड़ी जिनकी गाड़ी थी शैद उनको अभी तक सूचना रहेगी इस वीडियो को आप शेयर अवस्य करें और देख सकते हैं बहद ही जोरदा टकर थी जिसमें दोनों गाड़ीों का बहद ही जोर नुकसान है वो हुआ है और बाइक वो अपनी साइड में लगा कर वो शुम करने के लिए उत्रे थे गनीमत दे रहे हैं कि वो बच गए उनको चोट नहीं आई अब सभी सपेल इस वीडियो का आप शेयर वस्य करें आप देख रहे वारे लर्यान मैं हूं आपके साथ मिलन